नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। आज हम प्रस्तुत हैं आपके समक्ष कक्षा 11 की हिंदी की पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक को लेकर, और आज इसके अंतर्गत हम अध्याय 10 का अध्ययन करेंगे। अध्याय 10 में जो विषय वस्तु है और उसकी जो उसका जो शीर्षक है वह है सूर्य, और इसके लेखक हैं ओदोलेन स्मेकल। तो आप नाम से आप चकित हो रहे होंगे, ओदोलेन स्मेकल यह भारतीय नाम नहीं है, तो आप बिल्कुल सही हैं, यह भारतीय व्यक्ति नहीं है, यह चेकोस्लोवाकिया के हैं। तो ये कहाँ के हैं, क्यों इन्होंने आखिर सूर्य पर लिखने की इच्छा जाहिर की और क्या कुछ लिखा है इन्होंने, आइए जानते हैं पहले ओदोलेन स्मेकल के बारे में। लेखक परिचय के अंतर्गत हम समझेंगे ओदोलेन स्मेकल, इनका जन्म 18 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस को हुआ था और इनका जन्म स्थान ओलोमेउत्स नगर से सटा एक गांव है लोशोव, जो चेकोस्लोवाकिया, जो यूरोपियन यूरोप महादेश है उसका एक भाग है चेकोस्लोवाकिया, वहाँ से आते हैं। और इनकी शिक्षा की बात करें तो चेकोस्लोवाकिया की ही राजधानी में पाहा के चार्ल्स विश्वविद्यालय से इन्होंने हिंदी में एमए किया तथा पीएचडी भी हिंदी से की इन्होंने। वहीं से लोक साहित्य, ग्राम उपन्यास तथा अनुकरणात्मक शब्दों पर शोध किया आपने। शिक्षण की बात यदि हम करें तो कई वर्षों तक प्राहा विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के प्राध्यापक रहे। दस से अधिक वर्षों तक अपने देश के भारत विद्या विभागाध्यक्ष के पद पर रहे और यात्रा करने के बड़े शौकीन थे। तो यदि इनकी यात्राओं की बात करें तो संसार के अनेक देशों तथा भारत की कई बार सांस्कृतिक यात्राएं आपने की हैं। भारत के अनेक विशिष्ट व्यक्तियों, हिंदी लेखकों, कवियों तथा राजनेताओं से प्रत्यक्ष संपर्क इनका रहा है। इन्हें बहुत महत्वपूर्ण एक सम्मान भी मिला हुआ है, जो भारत सरकार द्वारा विश्व हिंदी पुरस्कार जो सत्रह सौ उनासी में इन्हें प्रदान किया गया था। और अगर अन्य गतिविधियों की बात करें तो प्रथम तथा द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलनों सम्मेलनों में इनकी सक्रिय सहभागिता रही। यदि विशेष इनके बारे में कुछ जानने की हमारी इच्छा हो तो हम समझ सकते हैं कि भारत में चेकोस्लोवाकिया के राजदूत के पद पर इन्होंने बहुत दिन तक काम किया। बहुभाषाविद हैं, कई भाषाओं के जानकार हैं और विशेषता के रूप में इन अनेक प्रकार के धर्म और संस्कृति में इनकी विशेष प्रकार की अभिरुचि रही है।
और जब हम देख रहे हैं कि हिंदी से संबंधित बहुत सारी चीज़ें इन्होंने की है, हिंदी में ही इन्होंने पढ़ाई की, एमए किया, पीएचडी किया, तो जाहिर सी बात है कि हिंदी साहित्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उन पर इन्होंने काफ़ी शोध किया है। तो इनकी रचनाओं पर हम एक नज़र डालते हैं। प्रेमचंद का गोदान, आधुनिक हिंदी कविता का संकलन, भारतीय लोक कथाएँ, भारत के नवरूप, ये देवता कहाँ से आए, ये सारे इनके निबंध हैं। तेरे दान की ये गीत, नमो नमो भारत माता, ये कविता संकलन है इनके। और इसके अतिरिक्त चेक से हिंदी एवं हिंदी से चेक भाषाओं में अनेक अनुवाद किया आपने। अब इनके बारे में जानते हैं थोड़ा और। ओदोलेन स्मेकल भारत विद, विद्याविद यूरोपीय विद्वानों की परंपरा की एक आधुनिक कड़ी थे। उनके विशेष अभिरुचि का अभिरुचि का विषय था आधुनिक भारत। स्वभावतः आधुनिक भारत प्राचीन भारत का ही विकसित रूप है, अतः उसे उसके समृद्ध स्वर्णिम अतीत से काटकर नहीं समझा जा सकता। स्मेकल इस सच्चाई को समझ रहे थे। हिंदी भाषा और साहित्य से वह शैक्षणिक तथा रुचिगत धरातल पर जुड़े हुए थे। भारत को जानने का प्रधान माध्यम उनके लिए हिंदी ही थी, किंतु वे इस बहुभाषी बहुजातीय राष्ट्र की दूसरी भाषाओं और क्षेत्रीय सांस्कृतिक विविधताओं की ओर भी से भी कभी उदासीन नहीं रहे। यानी ओदोलेन स्मेकल जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, यह थे तो चेकोस्लोवाकिया के, एक यूरोपियन कंट्री के व्यक्ति थे, लेकिन चूंकि इनकी पढ़ाई लिखाई सारी हिंदी से जुड़ी हुई रही, हिंदी में आपने एमए किया, पीएचडी किया, और हिंदी से ही इन्होंने समझा कि आधुनिक भारत आधुनिक भारत जो है फ़िलहाल वह प्राचीन गौरवमयी इतिहास जो भारत का है उसी का एक मिलता जुलता रूप है। यही कारण है कि इनके अध्ययन का प्रमुख विषय आधुनिक भारत रहा। और इनकी रचनाओं में भी हम देखते हैं कि प्रेमचंद से संबंधित और कई लेखकों से संबंधित इन्होंने उनके साथ काम किया और उनको पढ़ा, उनको जिया। तो इनकी जो इनके अध्ययन का मुख्य विषय रहा वो हिंदी भाषा से संबंधित, लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल हिंदी भाषा पर ही यह केंद्रित होकर रह गए। यह बहुभाषाविद थे, अर्थात हिंदी के अतिरिक्त भारत में कई भाषाएं समान रूप से चल रही थी, उन सभी भाषाओं को भी इन्होंने पढ़ा, समझा और जानने की कोशिश की। उनके भीतर इस देश को गहराई से जानने समझने की उत्कट लालसा थी, जिसकी अभिव्यक्ति उनकी कविताओं और निबंधों में होती है। इसी प्रकार इसी प्रक्रिया में उन्होंने भारतीय धर्म संस्कृति के प्रतीकों का अध्ययन अंतिम दिनों में करना शुरू किया था। यह अध्ययन महज सूचनात्मक और सतही नहीं था, उसमें ज्ञेय तत्वों को अनुभव प्रत्यक्ष करने की अभीप्सा भी थी। अभीप्सा का मतलब लालसा, इच्छा।
यानी कि इनकी इच्छा केवल यह नहीं थी कि हिंदी भाषा को जानें, अपितु हम हमने देखा कि लोक संस्कृति क्या है उसको समझने की भी इनकी काफ़ी इच्छा रहती थी। तो ऐसी स्थिति में भारत में जितनी संस्कृतियां एक साथ आपस में घुल मिल रही थी, चल रही थी, उन सभी को इन्होंने जानने का प्रयास किया और केवल सतही जानकारी नहीं रखने की कोशिश इन्होंने की। आप इस पूरे अध्याय में भी देखेंगे कि एक विषय वस्तु सूर्य को लेकर इन्होंने कई जो धर्म हैं उनमें क्या क्या लिखा हुआ, ये सारी चीज़ें सारी चीज़ों पर इन्होंने चर्चा की है। तो उसका सतही ज्ञान नहीं अपितु गहराई से जानने की इच्छा इनकी प्रबल रहती थी। प्रस्तुत पाठ उनकी निधनोत्तर प्रकाशित पुस्तक कहाँ से आए देवता से लिया गया है। पूरी पुस्तक भारतीय धर्म प्रतीकों को लेकर ही विशेष रूप से लिखी गई है। पुस्तक का हर अध्याय उनके गहन शोध और सूक्ष्म जिज्ञासा को प्रमाणित करता है। प्रस्तुत पाठ में सूर्य को लेकर जिसकी भारत में पूजा उपासना की जाती रही है, भारतीय धर्म के साथ साथ तुलनात्मक रूप से संसार के अन्य प्राचीन धर्मों और समाज संस्कृतियों का भी प्रासंगिक पर्यवेक्षण किया गया है। स्वभावतः अन्य समाज संस्कृतियों एवं धर्मों में भी पूजित सूर्य के इस अध्ययन से भारतीय पूजा उपासना की प्राचीनता और सार्वभौमिकता पर भी प्रकाश पड़ता है। यहाँ जो प्रस्तुत पाठ है जिसका शीर्षक सूर्य है, जिसे हम आज पढ़ने वाले हैं, यह इनकी मतलब निधन के उपरांत एक पुस्तक इनकी प्रकाशित हुई, कहाँ से आए देवता, उससे ली गई है। और इसमें जिस विषय वस्तु को लिया गया है यानी सूर्य, जिसकी हम उपासना करते हैं, जो भगवान हम मानते हैं भगवान सूर्य को, तो भगवान सूर्य की स्थिति अलग अलग धर्मों में कैसी है, किस प्रकार से उनकी पूजा की जाती है, संसार के विभिन्न देशों में सूर्य की क्या स्थिति है और कैसे किन किन रूपों में उनको माना जाता है, किन किन रूपों में उन्हें उनकी पूजा की जाती है, इसी विषय वस्तु को लेकर ओदोलिन स्मेकल लिखते हैं। और हम यह समझेंगे इस पूरे अध्याय में कि उन्होंने कितना इस पर गहरा शोध किया है और अध्ययन किया है। तो आइए पाठ को प्रारंभ करते हैं। वहाँ वह सूर्य है जो चमकता है। तो सूर्य आखिर है क्या? वेदों में इसे एक पहिए वाले सुनहरे रथ पर सवार देवता कहा गया है, जिसे सात शक्तिशाली घोड़े पलक झपकते ही तीन सौ चौंसठ लीग की रफ्तार से दौड़ा कर ले जाते हैं। वह अपने रथ पर सवार होकर आसमान में घूमता रहता है और संसार की हर गतिविधि पर नजर रखता है।
वेद में यह कहा गया है कि सूर्य देवता हैं, हम सभी उनको देवता मानते हैं, और सात घोड़े हैं जो उनके रथ को खींचते हैं और तीन सौ चौंसठ लीग की रफ्तार से चलते हैं। तो वेदों में इन्हें सूर्य कहा गया, भगवान की संज्ञा दी गई है इन्हें। तो ये चमकता हुआ, ये ये प्रश्न करते हैं कि सूर्य आखिर क्या है, देवता है या चमकता हुआ गोला है, आखिर कौन है? और फिर आगे पाठ में यह बताएंगे कि सूर्य की किन किन स्थितियों में, किन किन ग्रंथों में कैसे चर्चा की गई है सूर्य की। किसने इसे बनाया जिस पर धर जिस पर धरती पर मौजूद जीवन पूरी तरह से निर्भर है? क्या यह मरता हुआ विशाल तारा है या कोई वैज्ञानिक चमत्कार, या वाकई सूर्य देवता है जो वेदों की साकार आत्मा है और जो त्रिदेव का प्रतिनिधित्व करता है? दिन में ब्रह्मा, दोपहर में शिव और शाम में विष्णु। यानी विज्ञान के हिसाब से सूर्य जो है एक विशाल मरता हुआ तारा है, लेकिन यह प्रश्न पूछते हैं कि क्या सचमुच में वह केवल एक विशाल तारा है या यह देवता है? क्योंकि देव क्योंकि यही है जिस पर पूरा जीवन निर्भर करता है। धरती जो है उसकी यदि हम विशेषता की बात करें या उसके जीवित रहने की बात करें तो बिना सूर्य की हम कल्पना नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में पूरा जीवन जो चल रहा है वह सूर्य के प्रभाव से ही चल रहा है। तो क्या सचमुच हम इन्हें देवता माने या केवल साइंस की दृष्टि से इसे एक मरता हुआ तारा मान लें? यहाँ बात की जा रही है, यह त्रिदेव का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। दिन में ब्रह्मा, दोपहर में शिव और रात में विष्णु, यानी शाम में। तो क्या ये सूर्य सच में देवता हैं या फिर केवल विज्ञान की भाषा में एक तारा है? भारतीय पौराणिक गाथाओं के अनुसार सूर्य के माता पिता थे अदिति और कश्यप, यानी माता इनकी अदिति थी और पिता कश्यप थे। अदिति के आठ बच्चे थे। आठवां बच्चा अंडे की शक्ल का था, इसीलिए उसका नाम मार्तंड रखा, यानी मृत अंडे का पुत्र, और उसका परित्याग कर दिया। वह आसमान में चला गया और खुद को वहाँ महिमा मंडित महिमा मंडित कर लिया। यानी हम जानते हैं सूर्य का एक दूसरा नाम मार्तंड भी है। तो ऐसा कहा गया कि इनके माता पिता जो थे उनके आठ बच्चे थे और आठवां जो था वो अंडे के आकार का था, तो इसीलिए मरा हुआ अंडा यह कहकर मार्तंड उसका नाम दिया गया। और फिर वही मार्तंड आसमान में जाकर अपने आप को चमत्कृत कर लेते हैं, यानी इसीलिए सूर्य का दूसरा नाम मार्तंड भी है।
दूसरा किस्सा यह है कि अदिति ने एक बार अपने पहले सात पुत्रों से कहा कि वे ब्रह्मांड का सृजन करें, किंतु वे इसमें असमर्थ रहे, क्योंकि वे सिर्फ जन्म को जानते थे, मृत्यु को नहीं। जीवन चक्र स्थापित करने के लिए अमरत्व की जरूरत नहीं थी। सो अदिति ने मार्तंड से यानी सूर्य से कहा। उन्होंने फौरन दिन और रात का सृजन कर दिया, जो जीवन और मृत्यु के प्रतीक थे। एक अन्य कहानी में ये कहा जाता है कि अपने सात पुत्रों से अदिति ने कहा कि वह जीवन की रचना करें, किंतु किसी को ये पता नहीं था, किसी को नहीं आता था। अंत में भगवान सूर्य को कहा गया, यानी मार्तंड को कहा गया, तो मार्तंड ने क्या किया, दिन और रात की रचना कर दी। दिन यानी जीवन और रात यानी मृत्यु। तो ऐसे करके इन्हीं के पास यह क्षमता थी कि वह जीवन को प्रारंभ कर सके। यह घटना भी प्रतीकात्मक है। अदिति का अर्थ है अखंडित, यानी जो खंडित नहीं हो। ऋग्वेद में अदिति के लिए अद्वय और सदावृद्ध शब्दों का इस्तेमाल हुआ है। अद्वय का अर्थ है जो न दो हो, यानी केवल एक, और सदावृद्ध का अर्थ है जो सदा बढ़ते रहे। यानी अदिति के लिए दो है, एक अद्वय और सदावृद्ध। अद्वय का अर्थ होता है अद्वय, इसमें उपसर्ग लगा हुआ है अ, जो दो न हो यानी एक हो, उसे अद्वय कहा गया। और सदावृद्ध यानी जिसकी सदा वृद्धि होती रहे, ये नाम दिया गया है। इनका विवाह विश्वकर्मा की पुत्री सख्यु या संज्ञा से हुआ, जिनसे इन्हें तीन बच्चे हुए। मनु वैवस्वत यानी सूर्यवंश के संस्थापक, यम यानी मृत्यु का देवता, और यमुना जो नदी है। किंतु सूर्य का तेज संज्ञा की बर्दाश्त से बाहर था, इसीलिए उसने अपनी छाया को सूर्य के पास छोड़ दिया और अश्विनी यानी घोड़ी का रूप धरकर तप करने चली गई। लंबे अरसे तक छाया ने संज्ञा के छद्म रूप का बखूबी अभिनय किया, लेकिन अंत में उसका भेद खुल ही गया। छाया ने से उन्हें शनि, सावर्णी मनु और तपत्ति नामक पुत्र उत्पन्न हुए। इनका विवाह विश्वकर्मा की पुत्री संज्ञा के साथ हुआ था। उनके तीन पुत्र हुए, लेकिन हम सभी जानते हैं कि संज्ञा सूर्य के तेज को सह नहीं पा रही थी। तो ऐसी स्थिति में उन्होंने क्या किया, अपनी छाया जो हूबहू इन्हीं के जैसी थी उसको सूर्य के पास छोड़कर और खुद चली गई अश्विनी बनकर तपस्या करने के लिए। और छाया भगवान सूर्य के पास रही और उनसे भी उन्हें पुत्रों की प्राप्ति हुई। और जब संज्ञा चली गई तपस्या करने के लिए तो वहाँ, लेकिन यह भेद जो है बहुत दिन तक रह नहीं पाया, और यह भेद कैसे खुलता है वह आगे के पाठ में हम समझेंगे।
वे सूर्य के सात घोड़ों वाले रथ को हाँकते हैं। सूर्य के सारथी का नाम है अरुण। संज्ञा के प्रेम में पागल सूर्य उस सारे ब्रह्मांड में उसे ढूंढते रहे। सूर्य ने अश्व का रूप धारण किया और उनके पास पहुंच गए। संज्ञा के उनसे दो बच्चे हुए, जिन्हें अश्विनी कुमार कहा जाता है। एक का नाम न सत्य और दूसरे का नाम दस्त्र है। उधर विश्वकर्मा ने सूर्य की आभा के अंश को काट डाला। उससे विष्णु का सुदर्शन चक्र, शिव का त्रिशूल और यम का दंड, स्कंद का भाला और कुबेर की गदा तैयार की। विष्णु के सातवें अवतार थे राम, जिनका जन्म सूर्यवंश में हुआ। सूर्य की पूजा बारहों महीने होती है। हर महीने में उनका अलग अलग नाम है। अब देखें, यह एक यूरोप के देश में रहने वाले जन्मे पले बढ़े व्यक्ति हैं और वह अध्ययन किस चीज़ का कर रहे हैं? भगवान सूर्य का, जिन्हें पूजा पूजा जाता है भारतीय धर्म में, हिंदू धर्म में। लेकिन उसमें इतनी गहराई से इतनी जानकारी प्राप्त करना, कई ग्रंथों को इन्होंने पढ़ा था, इससे इनकी जानने की उत्कट जो अभिलाषा है उसका पता चलता है। और कितनी गहराई से कई धार्मिक ग्रंथों का इन्होंने अध्ययन करके इन सारी बातों को निकाला है, जिसका निचोड़ हमारे सामने आज रखा जा रहा है कि हम कई घटनाएं देख रहे हैं, कई कहानियां इसमें देख रहे हैं कि सूर्य का जन्म कैसे हुआ या वो कौन है, किसी ग्रंथ में कुछ सूर्य के बारे में कहा जा रहा है या किस ग्रंथ में क्या कहा जा रहा है। ये सारी जानकारी यहाँ हमारे पास ओदोलन स्मेकल लाकर रखते हैं। बात की जा रही है कि हर महीने में सूर्य की का अलग अलग नाम है। जैसे चैत्र में धाता, वैशाख में अर्यमा, ज्येष्ठ में मित्र, आषाढ़ में वरुण, श्रावण में इंद्र, भाद्रपद में विवस्वान, आश्विन में पूखा, कार्तिक में क्रतु, मार्गशीर्ष में अंशु, पौष में भग, माघ में त्वष्टा और फाल्गुन में विष्णु। यानी बारह महीने जो होते हैं हमारी परंपरा में, उन बारहों महीनों में अलग अलग महीने में सूर्य का अलग अलग नाम है। ये यहाँ पे बताया जा रहा है कि चैत में, वैशाख में, माघ में, इन सबों में सूर्य का कौन कौन सा नाम है, ये सारे नामों की चर्चा यहाँ की जा रही है।
सूर्य के कई काम हैं और हर काम पर उनका एक अलग नाम है। सविता के रूप में वे हर वस्तु को उत्प्रेरित करते हैं, पूषण के रूप में कल्याण करते हैं। उगता सूर्य वैवस्वत कहलाता है, जबकि भग उनका दुष्ट रूप है। कहते हैं कि याज्ञवल्क्य ऋषि ने सीधे सूर्य से ही वेद की शिक्षा ग्रहण की थी। अरुणाचल प्रदेश की एक जनजाति सूर्य की ही पूजा करती है और उसे स्त्री मानती है, क्योंकि वही सृजन का स्रोत है। सूर्य की आराधना कई प्रकार से की जाती है। उसे जागृत करने के लिए कई तरह के प्रतीकों का भी इस्तेमाल किया जाता है। गरुड़ को सूर्य मानकर उनकी पूजा की जाती है, क्योंकि वह सांप का शिकार करता है। सांप यानी अंधकार, गरुड़ उसे खा जाता है, सूर्य अंधकार को खा जाता है, इसीलिए गरुड़ सूर्य का प्रतीक है। देखिए, यहाँ एक बात कही जा रही है कि याज्ञवल्क्य ऋषि जो थे उन्होंने सूर्य से सीधी शिक्षा ग्रहण की थी, एक ये चर्चा की जा रही है। दूसरी बात ये बताई जा रही है कि अलग अलग समुदाय में सूर्य को किस रूप में पूजा जाता है, उपासना उनकी कैसे की जाती है। जैसे अरुणाचल प्रदेश में एक समुदाय है जो भगवान सूर्य को पुरुष न मानकर स्त्री मानता है, क्योंकि उसे यह लगता है कि सृजन करना स्त्रियों का काम है और सूर्य से ही सृजन हुआ है पूरी सृष्टि का, अतः वह उसे स्त्री मानता है। एक दूसरी परंपरा के अनुसार भगवान सूर्य को गरुड़ भी माना गया है। ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि गरुड़ का काम सांपों को खाना है और सांप एक प्रतीक है अंधकार का, और अंधकार को खाना सूर्य का काम है। इस प्रकार सूर्य जो हैं वो गरुड़ के प्रतीक हैं, अतः उन्हें कई इस परंपरा के अनुसार गरुड़ के रूप में ही पूजा जाता है। खिले हुए कमल को भी सूर्य समझा जाता है, लेकिन सर्वाधिक लोकप्रिय है, प्रतीक है स्वास्तिक, जो किसी न किसी रूप में सारी दुनिया में पूजित है। भारत में कई सूर्य मंदिर हैं, जिसमें कोणार्क का सूर्य मंदिर मशहूर है। लगता है इंसान में चेतना जागने के साथ साथ सूर्य की उपासना भी शुरू हो गई। प्राचीन ग्रीस, प्राचीन मिस्र, बेबीलोन, इराक या ग्रीक रोमन सभ्यता में सभी सभ्यताओं में सूर्य देवता पूजे जाते थे। सन 1925 में सर जेम्स जी फ्रेजर ने प्राचीन आर्यों के सूर्य पूजा नामक अपनी पुस्तक में साबित कर दिया था कि जहां कहीं भी आर्य गए अपने साथ सूर्य पूजा को भी लेते गए।
प्राचीन मिस्र में तो सूर्य को ज़बरदस्त प्रतिष्ठा हासिल थी। अब ये बता रहे हैं कि अलग अलग धर्मों में, यह केवल भारतीय संस्कृति की ही बात नहीं कर रहे हैं। अब लेखक आगे आ, जो चर्चा की जाएगी उसमें आप देखेंगे कि सूर्य की पूजा और सूर्य की एक खास प्रतीक स्वस्तिक की बात अभी की जा रही है कि सूर्य चूंकि आर्य जहाँ जहाँ गए वहाँ सूर्य की पूजा को लेकर गए, और दूसरी सूर्य का एक जो सबसे प्रमुख प्रतीक है स्वस्तिक, उसकी पूजा दुनिया के हर धर्म में किसी न किसी रूप में की जाती है। फिर चार चर्चा चल रही है कि आर्य जहाँ जहाँ गए हैं वहाँ वहाँ सूर्य की उपासना को लेकर गए हैं वो, और अलग अलग धर्मों में सूर्य को किस रूप में पूजा जाता है इसकी चर्चा आगे की जा रही है। प्राचीन मिस्र में तो सूर्य को ज़बरदस्त प्रतिष्ठा हासिल थी। पूर्वोन्मुख स्फिकंस उगते सूर्य का प्रतीक है, जिसे हरमाकुस या होरुस कहा जाता था। फारस के लोग सूर्य को मिथरा कहते थे, जो सुरक्षा, प्रसन्नता, दया, विजय और दुख हरता था। ईसा पूर्व पांचवीं सदी में यह फारस के लोगों का मुख्य देवता बन गया था। धीरे धीरे मध्य पूर्व से यूरोप तक मिथराई धर्म फैल गया। रोम साम्राज्य का यही मुख्य धर्म था। असीरियाई, आकेदी, फिनिशियाई, ग्रीक और रोमन लोगों के भी मुख्य देवता सूर्य ही थे। असीरियाई उसे मीरोदाक, आकेदी उसे बाई, फिनिशियाई उसे अपोलो कहते थे। यानी अलग अलग धर्म के जो लोग थे, अलग अलग संप्रदाय के जो लोग थे, वो भगवान सूर्य को अलग अलग नामों से बुलाते थे। अब मैक्स मूलर की चर्चा की जा रही है। मैक्स मूलर ने लिखा है कि वैदिक ऋचाओं में, ऋचा मतलब वेद के जो सूक्त हैं, ये सूत्र लिखे हुए हैं, उसको ऋचा कहते हैं। वैदिक ऋचाओं में धीरे धीरे सूर्य के प्रकाशमान तारा से बदलकर सर्जक, संरक्षक और शासक में तब्दील हो जाने के क्रमशः विकास को देखा जा सकता है। सूर्य सब कुछ देखता और जानता है, इसीलिए उससे आग्रह किया जाता है कि जो कुछ सिर्फ उसने देखा और जाना है उसे क्षमा करके भूल जाए, वह चाहे इंद्र हो या वरुण, सावित्री या द्यौ। आज हमें जो कविता लगती है वह वैदिक भारत का गद्य था। होमर ने भी सूर्य देवता को देवताओं का हाइपीरियन पिता कहा था, जिसने अपनी बहन थिया से विवाह किया था। अफ्रीका में हमेशा से सूर्य की पूजा होती आई है। मेक्सिको और पेरू में स्पेनियों ने सूर्य पूजक संप्रदायों को देखा था। जेद अवेस्ता में सूर्य को हवर कहा गया है, जो संस्कृत शब्द स्वर का फारसी समरूप है। सूर्य के लिए ग्रीक शब्द हीलियोस है, जो इसी मूल से आया है। सूर्य को अहुर मज़दा की आंख और तेज घोड़ा कहा गया है। जब सूर्य उगता है, अहुर द्वारा बनाई गई धरती और बहता पानी, कुओं का पानी, समुद्र का पानी और स्थिर पानी सभी निर्मल हो जाते हैं।
प्राचीन ग्रीक भी मानते थे कि सूर्यदेव हीलियोस आसमान में तेज घोड़ों से चलने वाले अपने स्वर्ण रथ पर सवार होकर घूमते रहते हैं। वैसे प्राचीन और आधुनिक काल में ग्रीक देवता अपोलो को सूर्य देवता माना जाता रहा है। सर जेम्स जी फ्रेजर, जिनकी चर्चा पहले भी की गई है, सर जेम्स जी फ्रेजर के अनुसार सूर्य की उपासना मूल आर्य धर्म में प्रमुखता से होती थी। मिथ्रावादी मानते थे कि सूर्य के रथ को चार घोड़े चलाते हैं, जबकि हम भारतीय संस्कृति में मानते हैं कि सूर्य के सात रथ रथ के जो हैं सात घोड़े चल हाँकते हैं। रोम सम्राट आरिलिया ने पूर्व की विद्रोही रानी जिनोम्बिया को परास्त करके बंदी बना लिया तो उसकी खूबसूरत राजधानी पामीरा को तो ध्वस्त कर दिया गया, लेकिन वहाँ के सूर्य मंदिर को आलीशान बनवा दिया गया, क्योंकि सूर्य देव अजेय हैं। ईसाई धर्म ने मिथराइयों की धार्मिक अवधारणाओं को अमान्य घोषित किया, किंतु उनसे बहुत कुछ लिया भी, जैसे 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाना। ये एक बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है, इसको आप ध्यान से सुनेंगे। ईसाई धर्म ने मिथराइयों की धार्मिक अवधारणाओं को अमान्य घोषित किया, किंतु उनसे बहुत कुछ लिया भी, जैसे 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाना। इसे पहले वह 6 जनवरी को मनाते थे। मिथराइयों के अनुसार सूर्य का जन्म छः दिसंबर पच्चीस दिसंबर था, जिसे वे धूमधाम से मनाते थे, और यही कारण रहा कि फिर 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाया जाने लगा। हर मिथक में सूर्य योद्धाओं के देवता रहे हैं, यानी युद्ध के देवता रहे हैं। प्राचीन मिस्री चित्रों में शरद के सूर्य के सिर पर सिर्फ एक केश को दिखाया गया है, क्योंकि वे इस ऋतु में कमज़ोर पड़ जाते हैं। शरद ऋतु में हम जानते हैं कि भगवान सूर्य छिप जाते हैं, बहुत कम दिखाई पड़ते हैं। तो प्राचीन मिस्र कहानियों में ऐसा माना गया है कि शरद ऋतु में वे कमज़ोर पड़ जाते हैं और एक केश के व्यक्ति को दिखाया गया उन्हें। लेकिन गर्मी के मौसम में ताकतवर हो जाते हैं। सिर मुड़ाने की प्रथा भी प्राचीन काल से चली आ रही है। पहले सूर्य की प्रतिष्ठा में सिर मुड़ाया जाता था। ऋग्वेद ने सूर्य को ईश्वर की सबसे खूबसूरत दुनिया कहते हुए सलाह दी है कि इस दैविक सूर्य की संप्रभुता का हम आदर करें। वेदों में सूर्य को ऊर्जा और प्रकाश का अक्षय भंडार और धरती पर जीवन का संचालक बताया गया है। रामायण में अगस्त्य मुनि ने राम से कहा था कि वे आदित्य हृदय स्रोत के जरिए सूर्य की उपासना करें। सम्राट हर्षवर्धन के दरबारी कवि मयूर ने सूर्य की प्रशंसा में सूर्य शतकम की रचना की थी, जिसका पाठ करने से उनका अंधापन खत्म हो गया था। यानी हर्षवर्धन के एक दरबारी कवि थे मयूर, उनके बारे में कहा गया कि वह सूर्य सत शताष्टकम की रचना करें या आग्रह किया गया था, और उसका पाठ करने से जब उन्होंने लिखा सूर्य शताष्टकम तो ऐसा माना जाता है कि जो अंधापन उनका था वो खत्म हो गया था।
प्राचीन भारत में सूर्य मंदिरों को आदित्य गृह कहा जाता था। ईसा पूर्व 400 में तेसियस नामक यात्री भारत आया था। उसने पश्चिम भारत में सूर्य पूजा का विवरण दिया है। श्रीनगर के पास मारतंड में एक प्राचीन सूर्य मंदिर के भग्नावशेष मिले हैं। पाकिस्तान के मुल्तान में भी एक सूर्य मंदिर के खंडहर हैं। दक्षिण भारत के मंदिरों में मौजूद तालाब को सूर्य तीर्थम या सूर्य पुष्करणी कहा जाता है। सूर्य की विधिवत विधिवत पूजा अब सिर्फ Bihar में ही बड़े पैमाने पर होती है। ये इस पाठ का जो अंतिम खंड है जहां हम पहुंच चुके हैं, इस खंड में आप देखेंगे कि इस विद्वान व्यक्ति की क्या क्षमता है कि कई धर्मों से सूर्य की चर्चा करते हुए और अंततः वो Bihar आते हैं। Bihar में आज भी छठ पूजा जो होती है उसमें सूर्य की ही उपासना की जाती है, अर्घ्य हम देते हैं। तो Bihar के इस छठ की चर्चा यहाँ की गई है कि कैसे इसमें सूर्य की उपासना की जाती है और यह व्यक्ति कितनी गहराई से इस छठ के बारे में जानते हैं। आप इस पाठ को पढ़ेंगे तो आप समझेंगे। सूर्य की विधिवत पूजा अब सिर्फ Bihar में ही बड़े पैमाने पर होती है। दीपावली के छठे दिन षष्ठी व्रत या छठ के नाम से लोकप्रिय यह पूजा काफ़ी कड़े व्रत और नियमों के साथ की जाती है। नियम में प्रवेश चौथे दिन, पांचवें दिन लोहंडा, छठे दिन शाम के वक्त डूबते सूर्य को पहला अर्घ्य और सातवें दिन सुबह को उगते सूर्य को दूसरा और अंतिम अर्घ्य के साथ यह त्यौहार संपन्न होता है। अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाने के लिए सूर्य को नमस्कार करने का यह अनूठा पर्व आर्य और वैदिक संस्कृति को अक्षुण्ण बनाए हुए है। वैसे आर्य नाम से एक जाति के कुछ लोग अभी भी अफगानिस्तान में मौजूद हैं जो इंद्र, अग्नि, सूर्य की वैदिक रीति से ही उपासना करते हैं। अफगानिस्तान पाकिस्तान सीमा पर फ्रंटियर के पास काफिरिस्तान नामक इलाका है, जहां अभी भी आर्यों की आबादी रहती है जो सूर्य की पूजा करती है। विद्यार्थीगण, आज हमने एक चेकोस्लोवाकिया के लेखक ओदोलेन स्मेकल द्वारा रचित सूर्य भगवान पर यह पूरी निबंध को पढ़ा। इसमें पूरी दुनिया में सूर्य की उपासना किन किन तरीकों से होती है, किन किन नामों से उनकी पूजा होती है, इसकी चर्चा करते हुए अंततः Bihar के छठ पर्व की चर्चा भी इन्होंने की है कि Bihar में सूर्य की उपासना छठ के रूप में होती है और कितने कड़े नियमों के साथ होती है। फिर लास्ट में अंत में यह भी बताया गया कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के हिस्सों में जहाँ से आर्य के आने की खबर मिलती है उन जगह पे कुछ अभी भी ऐसे लोग हैं जो सिर्फ सूर्य की उपासना करते हैं। तो ऐसी स्थिति में सूर्य जो हमारे साक्षात भगवान जिन्हें हम मानते हैं कि भगवान का साक्षात हम दर्शन करते हैं प्रतिदिन, उनकी चर्चा करती हुई यह पाठ आज यहीं समाप्त होता है। हम आशा करते हैं कि आप अपने अध्ययन को इसी प्रकार जारी रखेंगे। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ फिर मिलेंगे। नमस्कार।